सुप्रभात बच्चों, आज के ऑनलाइन क्लासेस में मैं अनामिका पांडे आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज हम वसंत भाग दो के अंतर्गत पढ़ेंगे एक तिनका, जिनके कवि श्री अयोध्या सिंह उपाध्याय जी हैं। तो सबसे पहले इनका जीवन परिचय जान लेते हैं। कवि श्री अयोध्या प्रसाद सिंह उपाध्याय हरिऔध जी का जन्म 15 अप्रैल सन 1865 को आजमगढ़ के निजामाबाद कस्बे में हुआ। इनके पिताजी का नाम भोला सिंह व माताजी का नाम रुक्मणी देवी था। अस्वस्थता के कारण हरिऔध जी का विद्यालय में पठन पाठन न हो सका। अतः इन्होंने घर पर ही उर्दू, संस्कृत, फारसी, बंगला एवं अंग्रेजी का अध्ययन किया। सन 1890 में कानूनगो की परीक्षा पास करने के बाद आप कानूनगो बन गए। कानूनगो अर्थात राजस्व विभाग का क्षेत्रीय अधिकारी। सन 1923 में पद से अवकाश लेने पर काशी हिंदू विश्वविद्यालय में प्राध्यापक बने। 16 मार्च सन उन्नीस को इनका निधन हो गया। आइए इनके साहित्य से परिचित होते हैं। इन्होंने बहुत सारे ग्रंथों के साहित्यों की, महाकाव्यों की रचना की है, जिसमें से हम कुछ प्रमुख साहित्य के बारे में जानेंगे। हरिऔध जी संस्कृत, ब्रजभाषा एवं खड़ी बोली पर अपना समान अधिकार रखते थे। उन्होंने खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास की रचना की, जिसे खड़ी बोली की प्रथम रचना के नाम, महाकाव्य के नाम से जाना जाता है। वैदेही वनवास, यह भी एक महाकाव्य है। अधकिला फूल इनकी उपन्यास रचना है। इनकी कविताएँ हैं कर्मवीर, आइए कुछ बाल साहित्य, बाल कविताओं के बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। इनकी बाल कविताएँ बहुत सी हैं, जिसमें से चुनिंदा कुछ प्रमुख बाल कविताएँ इस प्रकार हैं। एक बूंद, चमकीले तारे, बंदर और मदारी, चंदा मामा, चू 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 चू, म्याऊं म्याऊं। एक तिनका कविता का सारांश कुछ इस प्रकार है। एक तिनका कविता में कवि हरिऔध जी ने हमें घमंड ना करने की प्रेरणा दी है। इस कविता के अनुसार एक दिन वो बड़े घमंड के साथ अपने घर की मुंडेर पर खड़े होते हैं, तभी उनकी आंख में एक तिनका गिर जाता है। उन्हें बड़ी तकलीफ होती है और जैसे तैसे तिनका उनकी आंख से निकल जाता है। तिनके के निकलने के साथ ही कवि के मन से घमंड भी निकल जाता है और उन्हें सरल जीवन जीने का महत्व समझ आ जाता है। तो आइए पढ़ते हैं एक तिनका। मैं घमंडों में भरा ऐठा हुआ, एक दिन जब था मुंडेरे पर खड़ा, आ अचानक दूर से उड़ता हुआ, एक तिनका आंख में मेरी पड़ा। इस कविता में कवि कहते हैं कि एक दिन वह छत की मुंडेर पर, इनके कठिन शब्दों को जान लेते हैं, ऐठा हुआ अर्थात अकड़ा हुआ, मुंडेर अर्थात छत के किनारे का भाग। तो कवि कहते हैं कि एक दिन वह छत की मुंडेर पर अर्थात छत के किनारे भाग पर ना जाने किस अहंकार में डूबा हुआ अकड़ कर खड़े थे वे। उसी समय कहीं से एक तिनका हवा में उड़ता उड़ता उनकी आंख में आकर गिर गया। उस तिनके ने कवि को बेचैन कर डाला। इन काव्य पंक्तियों से हमें यह सीख मिलती है कि अहंकारी व्यक्ति का अहंकार तोड़ने के लिए एक तिनका ही बहुत है। आगे के काव्य पंक्तियों को देखते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं। मैं झिझक उठा हुआ बेचैन सा, लाल होकर आँख भी दुखने लगी। मूठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐंठ बेचारी दबे पाँव भगी। कवि कहते हैं कि आँख में तिनका पड़ने के कारण वह बहुत परेशान हो गए। फिर तिनके की रगड़ से बेचैन हो दर्द के कारण आँख रगड़ने लगे। आँख आँख से तिनका निकालने के लिए आसपास के अन्य लोग भी मेरी मदद करने के लिए आए। आँख को कपड़े की मूठ से सेंकने लगे। लोगों को एक तिनके के आगे विवश देखकर मेरी जो अकड़ थी वह चुपचाप वहाँ से चली गई। इन काव्य पंक्तियों से यह सीख मिलती है कि मनुष्य की अकड़ एक छोटी सी वस्तु के समक्ष मजबूर हो ढीली पड़ जाती है। इनके कठिन शब्द इस प्रकार हैं, झिझक अर्थात संकोच, बेचैन होना अर्थात व्याकुल होना, दुखना अर्थात कष्ट होना। अगली पंक्ति, जब किसी ढब से निकल तिनका गया, तब समझ ने यूँ मुझे ताने दिए। ऐंठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। इस पंक्ति के कुछ कठिन शब्दांश देख लेते हैं। ढब, ढब से अर्थात तरीके से, समझ अर्थात बुद्धि, ताना देना अर्थात व्यंग्यपूर्ण बात करना। कवि कहते हैं कि बहुत प्रयास करने के बाद किसी तरह वह तिनका आँख से निकल गया। तिनका निकलने पर समझ रूपी आत्मा ने अर्थात उनकी अंदर आत्मा ने उसे धिक्कारा कि वह अपने अहंकार में किस लिए अकड़ रहा था, जबकि एक छोटे से तिनके के आगे इतना विवश हो गया था। उसके अहंकार को चूर करने के लिए तो एक तिनका ही काफ़ी था। इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि अहंकारी मनुष्य एक तिनके के आगे कितना विवश, असहाय हो जाता है।
तो ये अहंकार किस लिए? अतः अहंकार को नष्ट करने के लिए तिनका पर्याप्त है। तो हमें अहंकार नहीं करना चाहिए। इस पाठ से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें कहीं कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। चाहे हमारे पास बहुत सारा धन हो, गुण हो, रूप हो, फिर भी हमें घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि सभी का घमंड एक तिनका भी चूर कर सकता है। तो आज का यह पाठ आप लोगों को समझ में आ गया होगा, एक तिनका पाठ, और इसमें जो मिलने वाली शिक्षा है वह भी हमें समझ में आ गई होगी। तो हम आज के क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे। धन्यवाद।